Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की chapter wise very important MCQs questions का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से आज यह योगा से रिलेटेड क्वेश्चंस है, जिसमें से योगा से रिलेटेड क्वेश्चंस ये पार्ट टू है। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन पर बनाए गए हैं, उसका भी प्रैक्टिस कीजिए। और डेली बेसिस पे जो मैं आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करा रही हूँ उसको भी प्रैक्टिस करते रहिए। तो दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक पर, प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि हठ योग किन दो शक्तियों का परस्पर मिलन है? तो हठ योग किन दो शक्तियों का परस्पर मिलन है? धनात्मक शक्ति सूर्य द्वारा प्रतीकात्मक, ऋणात्मक शक्ति चंद्र द्वारा प्रतीकात्मक। यानी इसमें ऑप्शन घ यानी कि ऑप्शन डी सही है, ए एंड बी दोनों। यानी कि जो हठ योग है वह धनात्मक शक्ति यानी सूर्य द्वारा प्रतीकात्मक है और ऋणात्मक शक्ति यानी चंद्र द्वारा प्रतीकात्मक है। ठीक है, नेक्स्ट है, शरीर को विशेष मुद्रा में रखने की उस स्थिति को क्या कहते हैं जिससे शरीर को स्थायित्व एवं मन को ठहराव मिलता है? ठीक है, जैसा कि कहने से तात्पर्य आप समझ गए होंगे, इसको कहते हैं आसन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, योगासन करने का आदर्श समय कैसा होता, कौन सा है? सुबह है कि शाम है? जैसा कि आप सबको पता है प्रातः काल है। ठीक है, प्रातः काल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद का क्या अर्थ है? तो पद का अर्थ कमल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मासन को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों पद्मासन को अन्य नाम किससे जाना जाता है? कमलासन के नाम से भी जाना जाता है। इसको विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध को बहुधा किस आसन में दर्शाया जाता है? तो ज्यादातर आप महात्मा बुद्ध का जब भी मूर्ति देखे होंगे वह पद्मासन में ही बैठे हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पद्मासन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वज्रासन को कब किया जाता है? जैसा कि दोस्तों मैं बताई हूं कि वज्रासन जो है खाना खाने के बाद किया जाता है। ठीक है, वज्रासन कब किया जाता है? खाना खाने के बाद किया जाता है। ठीक है, और आपको यह भी ध्यान रखना है कि एक ही आसन है जो खाना खाने के बाद किया जाता है, वह है वज्रासन। नेक्स्ट है, किस आसन को दर्जी का सीट कहा जाता है? ठीक है, दर्जी का सीट किस आसन को कहा जाता है? तो सुखासन को दर्जी का सीट कहा जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा आसन सांस्कृतिक मुद्रा से संबंधित है? ठीक है, तो शवासन जो है वह सांस्कृतिक मुद्रा से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट है, अत्यधिक मानसिक तनाव या दिल की बीमारी के उपचार अथवा शरीर व मन को आराम देने से संबंधित आसन है। तो यह आसन है शवासन। ठीक है, क्या है? शवासन। जैसे कि एकदम आप लेटे होते हैं सीधे सीधे पीठ के बल, उसी तरह एकदम लेट जाएंगे दोनों तरफ हाथ करके, और इससे मानसिक तनाव भी दिल दूर होता है, दिल की बीमारी भी दूर होता है, शरीर और मन को आराम मिलता है शवासन से। ठीक है, सभी आसन करने के बाद लास्ट में शवासन किया जाता है, ये ध्यान में रखिए। नेक्स्ट है, किस आसन की आकृति हल से मिलती जुलती है? जैसा कि आप सबको पता है हलासन है जिसकी आकृति हल से मिलती जुलती है। नेक्स्ट है, सर्प मुद्रा वाला आसन कौन सा है? जैसा कि आप सबको पता है सर्प मुद्रा वाला आसन है भुजंगासन। क्या है? भुजंगासन। नेक्स्ट है, कुंडलिनी यानी कि छिपी हुई शक्ति को जागृत करने से संबंधित आसन कौन सा है? ठीक है, कुंडलिनी यानी कि छिपी हुई शक्ति को जागृत करने से संबंधित आसन कौन सा है? तो यह है भुजंगासन। इससे हमारा कुंडलिनी यानी कि जो छिपी हुई शक्ति है वह जागृत होती है। नेक्स्ट है, संपूर्ण शरीर के लिए लाभदायक आसन कौन सा है? तो संपूर्ण शरीर के लिए लाभदायक आसन है सर्वांगासन। कौन सा आसन है? सर्वांगासन। ठीक है, नेक्स्ट है, किस आसन को सभी आसनों की जननी माना जाता है? तो सभी आसनों की जननी किसे माना जाता है? सर्वांगासन को। ठीक है, नेक्स्ट है, सर्वांगासन किसके लिए अधिक उपयोगी है? तो यह थायराइड, जिनके में थायराइड की खराबी है उनके लिए, और जो टॉन्सिल और गले के अन्य रोगों से पीड़ित हैं उनके लिए लाभदायक है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी ए और बी दोनों। नेक्स्ट है, टिड्डी मुद्रा से संबंधित कौन सा आसन है? तो दोस्तों शलभासन जो है वह टिड्डी मुद्रा से संबंधित आसन है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, धनुष यानी तीर कमान जैसी मुद्रा से संबंधित आसन कौन सा है? तो धनुरासन है। नेक्स्ट है, किस आसन में रीढ़ को इस प्रकार टेढ़ा किया जाता है जिससे शरीर अर्धचक्रीय मुद्रा में आ जाता है? किस आसन में रीढ़ को इस प्रकार टेढ़ा किया जाता है जिससे शरीर अर्धचक्रीय मुद्रा में आ जाता है? तो वह कौन सा आसन होता है? तो यह होता है चक्रासन। ठीक है, कौन सा आसन होता है? चक्रासन। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करने के लिए और तैयारी में लगे रहिए। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।